हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं सिविल इंजीनियर शॉर्ट में। आज हम किसी देश के बारे में एक ऐसा चीज बताने जा रहे हैं जो civil engineer को काफी ज्यादा पैसे देती हैं। आप इस वीडियो में बने रहिए, हम सब कुछ बताने वाले हैं। उसे देश का नाम दक्षिण अफ्रीका है। दक्षिण अफ्रीका में एक civil engineer कितना कमाता है? एडवर्ड्स द्वारा दिया गया एडवर्ड्स नवंबर तेईस दो हजार दो सौ चौंतीस मिनट पढ़ें। एक civil engineer आमतौर पर लगभग आठ छह सौ हजार सालाना कमाता है। यह आठ तीन सौ तेरह के एक घंटे के वेतन के बराबर है। उन्हें अक्सर हर साल औसतन आठ साठ हजार के बोनस से पुरस्कृत किया जाता है। प्रवेश स्तर के पद आठ टू सेवन हजार से शुरू होते हैं, जबकि क्षेत्र में सात साल से अधिक अनुभव वाले अनुभवी वरिष्ठ आर नाइन दो थ्री सेवन दो सी सेवेंटी सेवन के आसपास उम्मीद कर सकते हैं। ये आंकड़े देश के भीतर सरकारी और निजी क्षेत्र के कर्मचारियों के प्रत्यक्ष वेतन सर्वेक्षण पर आधारित हैं। दक्षिण अफ्रीका में एक civil engineer के कर्तव्य और जिम्मेदारियां। दक्षिण अफ्रीका में civil engineer भवन, संरचनाओं और बुनियादी ढांचे के निर्माण और रखरखाव की योजना बनाने, डिजाइन करने और देखरेख करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उनके कर्तव्यों और जिम्मेदारियों में शामिल हैं गतिविधियों की विस्तृत श्रृंखला, सर्वेक्षण रिपोर्ट, मानचित्र और डेटा का विश्लेषण। वे पर्यावरणीय प्रभाव और बजट बाधाओं जैसे कारकों पर विचार करते हुए परियोजना व्यवहार्यता को समझने के लिए अपनी विशेषज्ञता का उपयोग करते हैं। योजना और डिजाइनिंग, इसमें सड़कों, पुलों, बांधों और इमारतों जैसी बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए विस्तृत योजनाएं बनाना, सरकारी मानकों और पर्यावरण नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करना शामिल है। लागत अनुमान और बजट प्रबंधन। civil engineer किसी परियोजना की आर्थिक व्यवहार्यता निर्धारित करने के लिए सामग्री, उपकरण या श्रम के लिए लागत अनुमान तैयार करते हैं। परियोजना प्रबंधन, वे वास्तुकारों के साथ समन्वय करते हुए निर्माण प्रक्रिया की देखरेख और प्रबंधन करते हैं। ठेकेदार और निर्माण श्रमिक यह सुनिश्चित करते हैं कि परियोजनाएं समय पर और बजट के भीतर पूरी हों। सुरक्षा और अनुपालन सुनिश्चित करना, सुरक्षा सर्वोपरि है। वे सुनिश्चित करते हैं कि सभी परियोजनाएं कानूनी आवश्यकताओं, भवन और सुरक्षा कोड और अन्य नियमों का अनुपालन करें।
पर्यावरण संरक्षण। उनकी भूमिका में परियोजनाओं के पर्यावरणीय प्रभाव का आकलन करना और उसे कम करना और टिकाऊ और पर्यावरण अनुकूल प्रथाओं को सुनिश्चित करना शामिल है। समस्या को सुलझाना, वे निर्माण के दौरान उत्पन्न होने वाली समस्याओं का समाधान करते हैं, जिनमें अप्रत्याशित स्थितियां या परियोजना योजनाओं में बदलाव भी शामिल हैं। तकनीकी रिपोर्टिंग और दस्तावेजीकरण, विभिन्न हितधारकों के लिए रिपोर्ट और दस्तावेज तैयार करना महत्वपूर्ण है, जिसमें परियोजना की प्रगति और नियमों के अनुपालन का विवरण दिया जाता है। ग्राहक संपर्क, civil engineer परियोजना के उद्देश्यों पर चर्चा करने, अपडेट प्रदान करने और फीडबैक इकट्ठा करने के लिए अक्सर ग्राहकों के साथ बातचीत करते हैं।